Finally exams over, tata bye bye ICAI.
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
बहुत खुश होंगे ना, we are very proud of you कि आपने आखिरी तक हार नहीं मानी। डेढ़ दिन में इतना बड़ा सिलेबस रिवाइज करके जाना और इंस्टीट्यूट को चुनौती देकर आना आसान नहीं होता है। बहुत सारे मैसेज ड्यूरिंग द exams मैंने रिसीव किए कि सर मेरा ये वाला पेपर बिगड़ा हुआ है, डर लग रहा है, icai Grace Marks देता है क्या? मैंने सोचा कि एग्जाम के बीच में आके आपको डिस्टर्ब करना ठीक नहीं रहेगा, अगले पेपर का रिदम बिगड़ता है। icai Grace Marks देता है, कैसे देता है बताऊंगा, because मुझे भी मिले हैं cafinal के एक पेपर में। डिटेल स्टोरी है, थोड़ा सा बाद में डिस्कस करते हैं। लेकिन अभी सबसे पहले मेरे को ये बताओ तुम्हारा पेपर कैसा गया इस बार, पास या फिर, खैर छोड़ो यार इन चीजों पर क्यों बात करें। अभी स्ट्रिक्टली मैं तुमको बोल रहा हूं, पेन पेपर लेकर बैठो और डिसाइड करो कहां घूमने जाना है, कौन सी मूवी देखनी है, कौन सी वेब सीरीज निपटानी है, अगर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है और टाइम नहीं दिया है तो उनको कैसे मैनेज करना है, और बस रिलैक्स करो, फैमिली के साथ टाइम बिताओ, फ्रेंड्स के साथ मजे मस्ती करो, और वो जो सारी चीजें आप सेक्रीफाइस कर रहे थे ना अगले एक डेढ़ महीने उसी के लिए है। ज्यादा दिमाग पर लोड देना ही नहीं है, कैलकुलेशन करना ही नहीं है कि चलो टोटल मारता हूं, पेपर ये निकालता हूं, वो निकालता हूं, अभी मत करो, थोड़ा सा रिलैक्स करो। एटलीस्ट अगले पांच दस दिन तो कुछ भी ये काम करने की जरूरत नहीं है, अभी full on vacation mode on हो जाना चाहिए आपको। बट फिर अगर दस पंद्रह दिन हो जाए, मजे मस्ती फुल ऑन कर ली हो, सारी पिक्चरें, घूमना फिरना, वेकेशन एंजॉय कर लिया हो, और अगर ऐसे दिमाग में ख्याल आ रहे हैं शायद कभी, तो फिर थोड़ा सा प्रोडक्टिव काम कर सकते हो। सर कैसे कर सकते हो? थोड़ा सा क्वालिटी कंटेंट, आप जो मुझसे पूछते रहते हो ना अलग अलग डाउट्स, सर आर्टिकलशिप कहाँ करनी है, ने CA के बाद क्या सैलरी है, ने CA के अलावा बैकअप ऑप्शंस क्या है, ऐसे ढेर सारे सवालों के ऑलरेडी वीडियोस इस चैनल पर है, आप जाओ सर्च करो, प्लेलिस्ट वगैरह बनी रखी है, अच्छे से रिसर्च करके लिंक्डइन वगैरह भी मैंने ऑलरेडी बहुत सारे पोस्ट डाल रखे हैं, आप जाके उनको देखो। बट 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 ज्यादा टाइम ये काम मत करने में लग जाना कि नहीं लगे हुए हैं, भैया ने बोला थोड़ा सा प्रोडक्टिव बनना है तो अब दिन भर ऐसा कुछ रिसर्च करके बैठे हैं। नहीं भाई, जीवन बहुत बड़ा है और छुट्टियां बहुत कम, एक दो घंटे अगर कुछ करना है हल्का फुल्का तो कर सकते हो, लेकिन पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए मजे, अभी चाहिए मजे।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
But if you are looking to do something very productive और अपने दिन का केवल एक से डेढ़ घंटा निकाल कर, then check out become a complete professional by life long learners with hundred percent refund policy. अब इसमें है क्या सर? इसमें मैंने खुद ने वो लेक्चर्स डाले हैं, वो वीडियोस डाले हैं जो कि आपको मार्केट के लिए रेडी बनाएगा। वो कौन से स्किल्स है सर? वो है टैली, एक्सेल और अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स। मुझे बताओ ऐसा कौन सा CA फर्म है, इंडस्ट्री है या फिर कंपनी है जहां पर एक्सेल का यूज नहीं होता? ऐसी कौन सी CA फर्म है जहां पर प्रैक्टिकल अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर्स नहीं यूज किए जाते? अरे अपने को journal, P and L, balance sheet match करना पेपर पर तो आती है, बट प्रैक्टिकल LIFE में काम तभी आएंगे ना जब वो सॉफ्टवेयर्स का अपने को अच्छे से नॉलेज हो, और यही बंडल हमने इसमें डाला हुआ है। आपको बेसिक से लेकर एडवांस तक की तैयारी इस बंडल में करवाई जाएगी with unlimited views and lifetime validity. और एक बार ये पूरा आप कोर्स कर लोगे, Assignments वगैरह सबमिट कर लोगे ना, तो आपको एक कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिलेगा जो आप अपने resume पर ऐड करके अपने resume की पावर और इंक्रीज कर सकते हो। तो I want you check out this course because इसमें हम लाइव सेशंस भी लेते हैं हर महीने और रिकॉर्डिंग्स भी देते हैं उन सेशंस की, ताकि आपकी तैयारी और अच्छे से हो जाए। और अभी ये जो ओवरऑल बंडल है ना 50% ऑफ पर मिल रहा है और केवल केवल 51 स्टूडेंट्स के लिए, बिकॉज मैं चाहता हूं कि STUDENT अच्छी तरीके से प्रिपेयर करके अपने को स्किलफुल बनाए। अब बात कर लेते हैं ग्रेस मार्क्स वाली कहानी पर। बहुत सारे STUDENT सोचते हैं कि मेरा पेपर बिगड़ा है, इसका यह मतलब है कि मुझे ग्रेस मार्क्स तो 100% मिलेगी। भाई साहब, इंस्टीट्यूट हमारा बहुत अच्छा मित्र है जो कि हमको ग्रेस मार्क्स देगा। हाँ सही भी है, मुझे भी मिली थी, मैं जनरली बताता नहीं था, बट uh, मैंने सोचा आप बता दो, अब 2-3 साल हो गए तो मेंबरशिप का कोई खतरा नहीं है। ये देखो मेरी आंसर शीट में शो कर रहा हूँ, ये एसएफएम की आंसर शीट है, cafinal में एक सब्जेक्ट होता है। आप देख सकते हैं कि मुझे 38 मार्क्स ही आए। मिनिमम कितना चाहिए होता है? 40 मार्क्स चाहिए होता है। आए कितने? 38 मार्क्स आए। मतलब टेक्निकली मैं फेल हूँ, but thank you God, thank you icai, वो 38 तब्दील हो चुका है। ये मार्कशीट देखिए, एसएफएम में नंबर आपको दिख रहे होंगे 40 मार्क्स। तो ग्रेस मार्क्स मिलती है, इंस्टीट्यूट भी हमारा थोड़ा सा भला करता है, भगवान भी हमारा साथ देता है। जो कहते हैं ना सब कि लक की जरूरत होती है साहब CA की परीक्षा में, तो मैं कहता हूं हार्डवर्क 95% और 2-4% लक हो जाए तो आपका काम बन जाता है। पर चिंता नहीं करना, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत डिफिकल्ट पेपर गया था और सबका डिफिकल्ट गया है और आप सोच रहे हो कि 2-4 नंबर कहीं से मिल जाए, तो गलत नहीं है यार, सबकी ख्वाहिशें होती है, कुछ नंबर आप ले सकते हो। बट अगर आपकी ख्वाहिश ऐसी है कि सर मेरे को तो ना 10-15 नंबर ही आ रहे हैं, ऐसा करता है कि इंस्टीट्यूट की 20 नंबर को सबको ग्रेस मार्क्स दे दे, बेटा ये बीकॉम का या फिर मान ले class12 का बोर्ड का एग्जाम तो है नहीं, और इंस्टीट्यूट अपने पापा तो लगते नहीं कि चॉकलेट समझ के ग्रेस मार्क्स दे देंगे 10-15 नंबर की। तो अगर ये ख्वाब आ रहे हैं कि कहीं से 10-15 नंबर आ जाए, तो अभी से वापस वो किताब उठा लेना जो आप सोचे थे इधर बाजू में कहीं कोने पर पटक के कि अब नहीं पढ़नी पड़ेगी, उनको वापस पढ़, आ, जो है स्टार्ट कर दो, amendments वगैरह जो भी है तैयारी कर लो, बिकॉज जब रिजल्ट आएगा ना तो बस दो, दो महीने बचते हैं। तो वहां पर ऐसा सोचना कि वापस यार जो है मान लो बोध ग्रुप दो या फिर जो है CA Foundation दे रहे हो तो सारे सब्जेक्ट दो, बहुत मुश्किल होता है। तो कोशिश करो कि अगर आपके दिमाग में है कि नहीं यार फेल तो मैं पक्का ही हो जा रहा हूं, 10-15 नंबर तो ही आएंगे, 10-15 नंबर का ग्रेस मार्क्स कोई नहीं देगा, तो go back study those books again और टाइम WASTE मत करो। भगवान के सामने आरती उतारने की कोई जरूरत नहीं है कि मुझे इतने नंबर दे देगा। Point is go back to your studies and plan hard for the next attempt. Bye bye, take care, see you in the next video.